प्यारे विद्यार्थियों, मैं अभी भी कह रहा हूं कि समय समय पर अगर आप मोटिवेट नहीं होंगे और विशेष रणनीति से नहीं चलेंगे तो पीछे रह जाओगे। अभी भी कह रहा हूं, जिंदगी दोबारा मौका नहीं देगी। यूट्यूबर पर, हर चैनल पर, हर आपको हर शिक्षक बार बार मौका देगा, जिंदगी नहीं देगी। शिक्षक क्या मौका देगा? शिक्षक ये मौका दे सकते हैं, ये कोर्स ले लो, ये अलग से कोर्स ले लो, ये कॉम्बो कोर्स ले लो, अब मैं क्रैश कोर्स करवा देता हूँ, अब मैं ये करवा देता हूँ। अरे भाई तू ये चीज़ें सब करवा रहे हो तो एक बार में करवा दो। तो शिक्षक हर बार आपको मौका देगा, सरकार नहीं देगी। सरकार दे भी दे, जिंदगी दोबारा मौका नहीं देगी। और जिंदगी भी दे दे, पर माँ बाप के पास इतना टाइम नहीं है कि तुम्हें हर बार कोचिंग करवाए, हर बार तुम्हें पढ़ाए। तो प्यारे विद्यार्थियों, इन नियमों को फॉलो करो। सत्रह लाख फॉर्म आ रखे हैं pashu paricharak के अंदर और पोस्ट आ रखी है मात्र पाँच हज़ार। अब काफ़ी विद्यार्थी हमें ये फ़ोन कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं कि सर हमारा सिलेक्शन हो जाएगा क्या? सर मैं दस दस घंटे पढ़ाई करता हूँ, सर मैंने लाइब्रेरी ज्वाइन कर रखी है, मैंने दो शिफ्ट ले रखी है, मैंने तीन शिफ्ट ले रखी है, मैं इतना पढ़ता हूँ, बताओ सर मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्या? अब सत्रह लाख फॉर्म भर रहे हैं तो वो सभी पढ़ रहे हैं भाई, बेटा कोई नहीं है, पर सिलेक्शन मात्र पाँच हज़ार का ही होगा। इसके पीछे का कारण क्या है? आप भले ही दस घंटे पढ़ते हो पर कुछ कमियां ऐसी रख देते हो तो इतना पढ़ा हुआ भी आपके कुछ काम का नहीं रहता है। और अक्सर विद्यार्थी कौन कौन सी गलतियां कर देता है, ऐसी कौन सी गलती कर बैठता है जिसके कारण उसको भर्ती से हाथ धोना पड़ता है। मैं बात करता हूं प्यारे विद्यार्थियों, pashu paricharak एग्जाम के अंदर <clears throat> अभी वर्तमान के अंदर विद्यार्थी कौन कौन सी गलती कर रहे हैं। मैं इन गलतियों की बात करूं तो देखें, सबसे पहले तो विद्यार्थी क्या है, अभी जो हाल ही में जो पढ़ाई का पैटर्न है, अभी वो पैटर्न के आधार पर पढ़ ही नहीं रहे। क्यों नहीं पढ़ रहे हैं? क्योंकि एक इस भर्ती को दो भाग में डिवाइड कर दिया गया है, यानी कि अ भाग और ब भाग। ये सिलेबस के अंदर ही डिवाइड कर चुके हैं। अब विद्यार्थी राजस्थान में ज़्यादातर वो विद्यार्थी हैं जो आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस के कैंडिडेट हैं, जो उन्होंने फॉर्म लगाए। इसमें कोई भी एलएसए या वेटरनरी का बच्चा नहीं है, अगर है तो भी एक या दो परसेंट है। अब उनको पता नहीं है तो उनके माइंड में यही है कि जिसके 50 नंबर का ब भाग क्लियर होगा उसी का सिलेक्शन होगा। सबसे बड़ी गलती उनकी यहाँ पर है। आप ये मान लो कि जो एग्जाम में बैठे हैं वो सारे आप जैसे हैं और उसमें से आपको अ भाग कितना आ रहा है। अब मुझे ये मानिए कि ब भाग का जो क्राइटेरिया है वो आपके 45 नंबर का है। कितने नंबर का है? 45 नंबर का है, जबकि अ भाग का क्राइटेरिया कितना है? 105 नंबर का। तो ब भाग के नंबर ज़्यादा हैं या अ भाग के नंबर ज़्यादा हैं? अब आप लोग क्या इसको हल्के में ले लेते हो, इसमें तो राजस्थान जीके ही तो है।
भाई इसमें जनरल साइंस भी है, इसमें मैथ भी है, इसमें सामाजिक अध्ययन भी है, इसमें राजस्थान का करंट अफेयर्स भी है। तो विद्यार्थियों <clears throat> मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि आपको जो 105 नंबर का जो पोर्शन है इसको टारगेट करना चाहिए। ब भाग पशुपालन का है वो मात्र और मात्र 30 से 35 या मैक्सिमम 40 घंटे का सिलेबस है। मैक्सिमम बता रहा हूं मैं, मिनिमम नहीं। 40 घंटे के अंदर अगर एक फ्रेश बंदा बैठे जो आज तक पशुपालन नहीं पढ़ा है वो 40 घंटे में सिलेबस कंप्लीट कर सकता है। जबकि मैं मान के चलूँ तो ये सिलेबस आपके 200-250 घंटे में भी कंप्लीट नहीं होता है अगर आप सही तरीके से नहीं पढ़ते हो तो। तो प्यारे विद्यार्थियों यहाँ पर आपको 105 नंबर को टारगेट करना चाहिए। और विद्यार्थी सबसे बड़ी गलती ये कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं वो सबसे ज़्यादा पशुपालन वाले भाग को। पशुपालन वाला भाग मैंने लगभग एक बार कंप्लीट कोर्स भी करवा दिया, सब चीज़ें कर दी, मुझे इतना कुछ भी नहीं लगा इसमें। मात्र मात्र 30-40 घंटे के अंदर आप इसको कवर कर सकते हो। तो बारी किसकी है, सबसे पहले एक इस बात के अंदर ध्यान दें आप, अगर ये गलती करें हैं तो सबसे पहले इसको सुधारें कि ये जो सब्जेक्ट है इनको टारगेट करो आप। राजस्थान जी के जनरल साइंस, मैथ, सामाजिक अध्ययन, इसमें एक प्रॉब्लम होती है, विद्यार्थी ज़्यादातर ब भाग पे ध्यान क्यों देता है, इसके पीछे का कारण क्या है। अभी वर्तमान में विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट हैं, वो यूट्यूब से यूट्यूब, यूट्यूब से यूट्यूब घूमता है, पढ़ता बहुत कम है, सोचता ज़्यादा है। कभी इसका वीडियो देखा, कभी उसका वीडियो देखा, कभी उसी कोचिंग का देखा, कभी किसी के देखा। तो वो क्या करते हैं, सब अलग अलग तरीके से गाइड करते हैं। काफ़ी टीचर मार्केट के अंदर ऐसा खौफ पैदा कर रखा है कि जिसको पशुपालन आएगा उसी का सिलेक्शन होगा। यहाँ पर विद्यार्थी मात खा जाते हैं, यहाँ पर विद्यार्थी मर जाता है। क्यों मर जाता है? क्योंकि वो केवल इस यूट्यूब से उस यूट्यूब, उस यूट्यूब से उस यूट्यूब जाएगा, पर वो पढ़ाई नहीं करेगा, उसको ये पता नहीं चलेगा कि पढ़ना क्या है। जहाँ पर यूट्यूब पे जाएगा केवल एक सब्जेक्ट के बारे में चर्चा की जा रही है। यहाँ पर आपको विशेष रूप से क्या ध्यान रखना है, यूट्यूब से यूट्यूब घूमना बंद कर दो। किसी एक के ऊपर भरोसा करो, <clears throat> किसी के ऊपर भरोसा नहीं है तो मैं कहता हूं कि किसी का चैनल देखो मत, मेरा भी मत देखो, मेरा भी मत देखो, मैं तो कह रहा हूँ किताबें लेके बैठ जाओ कोने में, सिलेक्शन हो जाएगा। भटकना छोड़ दो। फिर भी अगर आपको लगे कि नहीं मुझे अच्छा सा गाइड चाहिए तो एक यूट्यूब को पकड़ लो, जो वो सर कह रहे हैं उनके नियमों को फॉलो करें और जैसा व्यवस्थित रूप से बताए वैसे ही पढ़ना आपको। यहाँ पर कुछ अलग चीज़ें बताएंगे आपको, यहाँ पर चीज़ें अलग होगी, यहाँ पर अलग होगी। फिर क्या होगा, एक क्वेश्चन आएगा, उस क्वेश्चन को लेकर बैठ जाना यार दोस्तों के बीच में, ये नस्ल किसकी है, ये उसकी है, इसमें ये बता रखा है, उसमें वो बता रखा है। अलग अलग यूट्यूबों को आपस में कंपेरिजन करता रहना, अलग अलग यूट्यूब को आपस में डिस्कस करते रहना और सिलेबस कभी भी कंप्लीट नहीं होगा। इससे अच्छा विद्यार्थी अगर मान लीजिए इस यूट्यूबर ने अगर आपको एक क्वेश्चन शायद आंकड़ा गलत भी बता दिया, कोई बात नहीं, आपके पास एक सौ उनपचास नंबर तो ये सही बता रहा है।
आ रही है ना बात समझ में? कभी भी मत भटको, एक सिंगल क्वेश्चन को लेकर हजारों बार डिस्कस मत करो। सिलेक्शन का राज यहीं पे छिपा हुआ है। काफ़ी विद्यार्थी पढ़ते तो नहीं, नौटंकी बातें ज़्यादा करते हैं, फलाने सर ने ये बताया, फलाने सर ने ये बताया, फिर वो दूसरे को भी कंफ्यूज करता है, साथ में लेकर बैठता है, डिस्कस करता रहता है। तो यहाँ पर ये दूसरी आप सबसे बड़ी गलती करते हैं यूट्यूब से यूट्यूब घूमकर। और काफ़ी ऐसे विद्यार्थी देखता हूँ मैं जो अदर कहता है मेरे पास तो छः बुकें पड़ी है, क्या करेगा भाई, अचार डालेगा? सिलेक्शन होगा तो एक में हो जाएगा, नहीं तो पूरे मार्केट में जाना, बुक स्टोर पे जो बुक बेचता है ना उसका आज तक ज़िंदगी में सिलेक्शन नहीं हुआ। वो बुकों को पैरों से रौंदता हुआ चलता है, उसके पास इतनी सारी बुकें पड़ी है। सिलेक्शन बुक के लाने से नहीं होता है, एक बुक ले और ढंग की ले जिसमें शॉर्ट मैटर हो, व्यवस्थित हो और पढ़ ले, बस बात खत्म हो जाती है। अब प्यारे विद्यार्थी, एक ये जो आप गलती कर रहे हैं, इस गलती को आप सबसे पहले कैंसिल करें। <clears throat> ज़्यादा यूट्यूब से यूट्यूब घूमने की कहीं आवश्यकता नहीं है, बस एक ही यूट्यूब चैनल या एक सर को फॉलो करें और उसके अनुसार आप पढ़ाई शुरू कर दें। तीसरी सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं विद्यार्थी, अगर मैं इसकी बात करूं, तीसरी सबसे बड़ी आप गलती ये करते हैं कि आज तक भी कोई विद्यार्थी सिलेबस के अनुसार नहीं पढ़ता है। अगर आपके पास बुक है, अगर आपके पास रजिस्टर है, तो उसके फ्रंट पेज पे सबसे पहले आपका सिलेबस चिपका हुआ होना चाहिए। अ भाग का सिलेबस ही पता नहीं, ब भाग का तो फिर भी सिलेबस आप लोगों को पता चल गया होगा। विद्यार्थियों को ये पता नहीं है साइंस के अंदर टॉपिक कौन से पढ़ने हैं, विद्यार्थियों को ये पता नहीं है कि मैथ के अंदर, गणित के अंदर कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, उनको ये पता नहीं है कि सामाजिक अध्ययन में क्या पढ़ना है। वो केवल गुमराह रहता है, वो केवल गुमराह रहता है, जो सब्जेक्ट आता है उसी को बार बार पढ़ता है। एक दो चीज़ आ रही है उसी को पढ़ लिया और उसको लग रहा है कि सिलेबस कंप्लीट हो गया, कतई नहीं। सिलेबस को व्यवस्थित रूप से, मान लीजिए आपने राजस्थान जीके शुरू किया है, तो राजस्थान जीके के अंदर जैसे मान लीजिए आपने सबसे पहले राजस्थान का कला संस्कृति शुरू कर दिया आपने, तो कला संस्कृति का संपूर्ण सिलेबस निकालो। सर हमारे विस्तृत नहीं दे रखा है तो कोई बात नहीं, वो सारे टॉपिक निकालो जो राजस्थान कल्चर में शामिल है। एक एक टॉपिक को व्यवस्थित रूप से पढ़ो, उसके एमसीक्यू निकालो और एक टारगेट लेके चलो कि हमने ऐसे सिलेबस कंप्लीट करना है। सर सिलेबस ही तो कंप्लीट नहीं हो रहा है, ये चीज़ सबसे बड़ी समस्या है। तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है, एक अच्छी रणनीति बना रखी है कि डेढ़ सौ दिन के अंदर किस प्रकार से पशुपालन की तैयारी करें। वो वीडियो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल रखा, आप वो जरूर देखना।
आपको खुद को पता चल जाएगा कि सिलेबस कैसे कंप्लीट करना है। गलतियां आप आप खुद गलतियां कर रहे हो, फिर दोष सरकार में देंगे, पेपर हार्ड दे दिया, पेपर वो दे दिया, वो दे दिया ना। पहले खुद में सुधार करो। सुधार यही करना है यहाँ पर कि सिलेबस को व्यवस्थित तरीके से राजस्थान जी के कला संस्कृति ले लिया, भूगोल ले लिया, इतिहास ले लिया, सामाजिक अध्ययन, गणित या फिर जनरल साइंस, टोटल ही सब्जेक्ट आपने कंप्लीट कर लिया। उसके बाद सिलेबस कंप्लीट करने के बाद अगर आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है और आपने आपकी जांच परख नहीं की है तो ये भी आपकी सबसे बड़ी भूल है। जांच परख का मतलब होता है कि आपको मॉडल पेपर देना होगा। मॉडल पेपर बहुत ज़्यादा, जैसे मान लीजिए आपके डेढ़ सौ नंबर का मॉडल पेपर है, फर्स्ट मॉडल पेपर दिया और आपके मान लीजिए सौ नंबर ही आए। मैं कहता हूं कि कोई बंदा अच्छी प्रैक्टिस करता है और पंद्रह मॉडल पेपर देता है तो एवरेज उस बंदे के 135 प्लस नंबर आने लग जाएंगे, क्योंकि फर्स्ट मॉडल पेपर से लास्ट मॉडल पेपर तक आपके पास बहुत ज़्यादा अनुभव आता है। किस प्रकार से सवाल आते हैं, कैसे पैटर्न के आते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कैसे आ रखे हैं, वो सारी चीज़ें वहाँ मिलती है। मॉडल पेपर कहाँ से दे, ऑनलाइन दे या ऑफलाइन दे सर, आपकी जैसी इच्छा हो वैसे दे। मार्केट से अगर ऑफलाइन लेकर देना चाहते तो ऑफलाइन दे, ऑनलाइन देना चाहते तो ऑनलाइन। इसमें एक चीज़ होती है, हो सके एग्जाम ऑफलाइन हो जाए, हो सके एग्जाम ऑनलाइन हो जाए। मॉडल पेपर से आप टाइम मैनेजमेंट सीखेंगे, टाइम कवर करना सीख जाएंगे कि आपको कितने समय के अंदर पेपर करना है, और एक अंदर का जो डर है वो ख़त्म हो जाएगा। और मॉडल पेपर करने के लिए भी अगर आपके पास नहीं है तो हमारे ऐप के अंदर सारे डाल रखे हैं, कोई भी प्रकार का चार्ज नहीं है। ऐप डाउनलोड कर लेना, उसके अंदर सारे मॉडल पेपर मिल जाएगा। कौन सा ऐप है सर? Online Sarthi ऐप है। नहीं मिले तो इसका भी मैं लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से ले लेना। वहां पर आपको लगभग टेन मॉडल पेपर अभी डाल रखे हैं, अच्छे और व्यवस्थित, जैसे एग्जाम में पूछा जाएगा उसके आधार पर। तो ये करना बहुत ज़रूरी है भाई। चौथी गलती ये ना करे कि मॉडल पेपर नहीं दे, मॉडल पेपर आपको हंड्रेड परसेंट देना है। और लास्ट की मैं बात करूं कि ये सारी जो चीज़ें हैं, बच्चा कहता है कि सर सिलेबस का बराबर वीडियोज़ नहीं मिलता हमें, पीडीएफ नहीं मिल पाती है किसी को, किसी को इसके बारे में समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सी क्लास कब हुई। काफ़ी विद्यार्थी अभी हैं जो बीच में जुड़ते हैं, नहीं जुड़ते हैं, तो उन सब के लिए हमने ये हेल्पलाइन नंबर जारी कर रखा है। आप इसके ऊपर बात कीजिएगा, टेक्निकल टीम आपका सपोर्ट करेगी। <clears throat> सिलेबस वगैरह सारी चीज़ें अपने वो Telegram ग्रुप में ऐड कर रखी हैं। सर हमें ऐसी चीज़ बताइए कि अब समय कम है हमारे पास, कम समय के अंदर अब हमें एक व्यवस्थित तरीके से सिलेक्शन की रणनीति कि हमें तो यही पढ़ना, बस इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है तो हमारा सिलेक्शन हो जाए, ऐसा पॉसिबल है क्या? क्यों नहीं, इस दुनिया में सब चीज़ें पॉसिबल है, बस करने वाला चाहिए।
जैसे मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ आपको। एग्जाम्पल क्या है कि मान लीजिए जैसा आपने ये मैंने बनाए हैं नोट्स, क्या बनाए हैं, pashu paricharak के नोट्स बनाए हैं। ये 45 नंबर का पोर्शन है फिलहाल की टाइम में। कितने नंबर का पोर्शन है ये? 45 यानी कि 45 नंबर का पोर्शन है। इस 45 नंबर के पोर्शन के अंदर, इस 45 नंबर के पोर्शन में सारी वो चीज़ें दे रखी हैं। इस 45 नंबर के पोर्शन में वो सारी चीज़ें कवर कर रखी है जो आपके सिलेबस में है। सिलेबस दे रखा है व्यवस्थित रूप से, फिर टॉपिक दे रखे हैं, टॉपिक के बाद एमसीक्यू दे रखे हैं। अगर मान ले तो आप इसमें से 45 नंबर का पोर्शन कवर करते हो तो मैं मान के चलता हूँ कि एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होगा अगर आप वास्तविक तरीके से पढ़ते हो। किस प्रकार से पढ़ना है तो ये देखो व्यवस्थित रूप से ये सारे इस प्रकार से मैटर डाल रखा है, आपको यहीं से सारी चीज़ें कवर करनी है। साथ में ये पोस्टर डाल रखा है, इस पोस्टर से 10 से 15 क्वेश्चन आने के पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि आज के टाइम के अंदर, आज के टाइम के अंदर वो सारी चीज़ें यही मायना रखती है कि आप जो पढ़ रहे हैं वो स्मार्ट पढ़ाई है या नहीं है। स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करना चाहिए। ये चार्ट स्मार्ट तरीके से इसीलिए बढ़ा रखा है। मैं कहता हूं कि जब पेपर होए तो तब देखना आप इसमें से 100% सवाल देखने को मिलेंगे आपको। इसी प्रकार जैसे हमने ये राजस्थान जिला दर्शन के बारे में भी बता रखा है, वैसे Rajasthan culture, Rajasthan history, Rajasthan geography की जो व्यवस्थित सिलेबस के अकॉर्डिंग है, ये सारी चीज़ें आपको कलेक्ट करने के लिए एक ही रामबाण है, वो है ये वाला। आप इस पर मैसेज कर सकते हो या फिर इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, वहाँ से दे सकते हो। प्यारे विद्यार्थियों, मैं अभी भी कह रहा हूँ कि समय समय पर अगर आप मोटिवेट नहीं होंगे और विशेष रणनीति से नहीं चलेंगे तो पीछे रह जाओगे। अभी भी कह रहा हूँ, ज़िंदगी दोबारा मौका नहीं देगी। यूट्यूबर पर हर चैनल पर हर आपको हर शिक्षक बार बार मौका देगा, ज़िंदगी नहीं देगी। शिक्षक क्या मौका देगा? शिक्षक ये मौका दे सकते हैं, ये कोर्स ले लो, ये अलग से कोर्स ले लो, ये कॉम्बो कोर्स ले लो, अब मैं क्रैश कोर्स करवा देता हूँ, अब मैं ये करवा देता हूँ। अरे भाई तू ये चीज़ें सब करवा रहे हो तो एक बार में करवा दो। तो शिक्षक हर बार आपको मौका देगा, सरकार नहीं देगी। सरकार दे भी दे, जिंदगी दोबारा मौका नहीं देगी। और जिंदगी भी दे दे पर माँ बाप के पास इतना टाइम नहीं है कि तुम्हें हर बार कोचिंग करवाए, हर बार तुम्हें पढ़ाए। तो प्यारे विद्यार्थियों, इन नियमों को फॉलो करो, आज ही बैठ जाओ और समर्पित कर दो अपना आपको। सिलेक्शन से अगर आपको कोई रोक दे तो फिर मुझे बताना कि सर आपने जैसा कहा और वैसा हमने पढ़ा है और हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। 17 लाख की भीड़ को काटने के लिए मजबूत बढ़ना पड़ेगा और ये मजबूत बढ़ने का एक ही रास्ता है कि छोटी-छोटी जो गलतियां आ रही है रास्ते में उसको दूर करो, 100% सिलेक्शन होगा। मैं ऐसी शुभकामनाएं करता हूं। आपका मित्र संपतराज। जय हिंद साथियों।